हेलो गाइज कोश्चन है हमारा कि plot the following points on the graph paper यान हमें जो points given है ने graph paper प्लोट करने है ठीक है जो देखिए यह हमने axis draw की है यह है x axis और यह है vertical line this is y axis ओके तो देखिए first point है हमारा plot करना हमें 2,5 को तो देखिए यह जो point देखिए में first part जो होता है x को coordinate और second point होता है y को coordinate होता है इसको बोलते हैं abscissa और y को बोलते हैं ordinate ओके अब देखिए हमें plot करना है 2,5 जो देखिए 2 और 5 दोन हमारी position number है तो आपको पताए कि यह position number है तो हम इसको like करेंगे first quadrant में देखिए first quadrant में 2,5 तो पहले हम यहां कुछ lines draw कर लेते हैं कि points तो यह origin है 0 यह point x axis 1,2,3,4,5,6,7 यह इसी की तरह चलता रहेगा और यह opposite direction में यह negative में होंगे हमारे values minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5, minus 6, minus 7 similarly in the same way जो y axis में है इसके भी above direction में भी positive होंगे और lower direction में negative points होंगे ठीक है तो यह negative minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5 and this one is minus 6 ठीक है अब देखिए first point है 2,5 और यह positive है तो हम इससे लाई करेंगे तो इसके अब क्या कैसे point लाई करेंगे तो यहां से हम ऊपर चलेंगे देखिए कहां तक जाना है कि y axis पर हमें 5 मिल जाए तो y axis पर 5 देखिए यह point है तो यहां से आए यह point हमारा meet करेगा दोनों line यह हमारा point हो जाएगा 2,5 तो यह first point हो गया ठीक है second है हमारा four comma minus three तो देखिए x पर चलेए four पर और देखिए लेकिन y negative है तो हम नीचे y direction में जाएगे क्योंकि आपको पता है कि उपर जो है y positive है और नीचे y negative ठीक है यह x ने तो y x पर चलेए in the negative direction में और कहां तक जाना है कि minus three पर जाना है ठीक है तो देखिए four से चलेए ऐसे कहां तर जाएंगे होगा यह third point ठीक है यह जो fourth है seven minus four तो देखिए seven and इसके नीचे तक गए है यह आया हमारा minus four this one होगा fourth next one is fifth minus three two तो देखिए x पर minus three and y positive है तो यह उपर जाएंगे और देखिए यह हम यहाँ पर intersect कर रहा है तो यह point भुजाएगा हमारा fifth point minus three two next seven zero तो देखिए x पर seven लेकिन y हमें zero है मतलब यह इसी line पर लाई करेगा क्योंकि हमें कहीं move नहीं करना ना upward direction में move करना ना lower direction में move करना because y coordinate है वह zero है तो देखिए यह point हो जाएगा हमारा sixth point next is minus four, zero तो देखिए x में minus four इदर है लेकिन y zero है तो मतलब हम उपर move करेंगे नीचे move करेंगे तो यह यह रहेंगे हम तो यह point हो जाएगा हमारा seventh point okay next है हमारा zero, seven तो देखिए x zero है लेकिन y पर seven गए हम लेकिन x पर हमें कहीं move नहीं करना because 0 है तो हम left में जाएगे ने right में जाएगे तो यह point है zero, seven यह point हो जाएगा हमारा eighth point similarly zero, minus four तो x zero और y के value minus four यह नीचे आएगा ठीक है तो देखिए यह point हो गए ninth last point है zero, zero हो तो zero, zero कैसा होता हमारा origin होता है तो इसको हम भी origin प्लोट करेंगे यह point ठीक है यह हमारा origin हो जाएगा यह point है tenth point ठीक है तो इस तरीके से आपने देखा हमने कैसे graph वे प्रवे सारे points को plot किया झाल है यह